हलो फ्रेंज निलीमा क्रिशन में आपका फिर से स्वागत है आज मैं आपको यह स्टार्शिप डॉर्मिट बनाना बताऊंगी इसे में आज आपको 30 फंदे से बनाना बताऊंगी 30 फंदे में यह काफी बड़ा बनकर त्यार हो जाएगा क्योंकि इसमें बाद में 13 फंदा और बढ़ेगा भी यानि कि 43 फंदे का यह डॉर्मिट त्यार होगा और अगर आप इसे पुरानी चुन्निये साड़ी से बनाएंगे तो यह काफी बड़ा बनकर त्यार हो जाएगा तो चलिए देख लेते हैं यह कैसे बना हुआ है वैसे में से बहुत इसी स्टेप्स में ही ब बनेगा और शुरुवात में ही पहले ही लाइन से हम लोको कलर लगा लेना है तो उसी एक लिम लोग फंदे भी लेंगे तो चलिए देख लेते हैं 30 फंदे लेने हैं तो यह वूल को डबल कर लिये हैं अब इसी से में 26 फंदा ब्लू कलर से ले लेंगे एक छोटा वला धारा इस तरफ है यह देखिए इसमें हम लोग 30 फंदा ले ले लिए हैं 26 फंदा ब्लू कलर से और यह 4 फंदा हम लोग औरेंज कलर से ले लिए हैं अब यह पहला लाइन है पहला लाइन से हम लोग डिजाइन सुरू करेंगे तो देखिए यह जो चार फंदा यह औरेंज कलर का है उसे बिनेंगे पहला फंदा को भी बिनेंगे उठा पाना नहीं है इस वाले डिजाइन में इस तरह से दो तीन यह चार अभी जो ब्लू वाला फंदा है इससे देखिए किस तरह से बनाएंगे इस तरह से पहले इसमें ले लेंगे और यह जो ओरेंज वाला और ब्लू वाला को एक बार इस तरह से क्रॉस करेंगे नहां पर देख से लीजह तरह से ले लेंगे और वह रोल बिंदेंगे इस एक फंदे को दो वार भीने तो यहाँ एक फंदा बढ़ गया फिर सित को शामने ले आएंगे बाकी जो बंदे हैं इधर के बच्चेवी उन्हें उन्टाउटा बिंदे जाना है इस तरह से कि बहुत ही आसान सा डिजाइन है और हर बार इसी तरह से फंदा बढ़ाना है देखिए इसे बिनते वे यहां तक कर लेते हैं देखिए बिनते वे अंत में आ गए है यह अंत का जो दो फंदा है इसे बिना बुने हम लोग छोड़ देंगे यह एक दो अब यहीं से धावा को पलड़ देंगे इस साइड यह इसका सीधा बनने वाला है इस साइड में जहां पर जो जैसा कलर है वैसे ही बिन लेंगे पहले इसे यहां तक बिनते हैं जो बढ़ा है वहां तर यह देखिए ब्लू वाले सारे फंदे बिन हे लिए हैं यह जो देखिए दो फंदा में से यह वाला बढ़ा हुआ है तो इन्हें भी बिन लेते हैं कि यहां पर है शिरी साइडर्ण तो यह बलू वाला दागा को सब्टे साइड में कर देंगे और उल्टा उल ठाइब में ही ओर जो उला दागा है कि देखिए इसके साथ से एक बर और प्रॉस कर देंगे इस तरह से लपेट करके थाप अच्छे से कीच के सामने ले आएंग और फिर बाकी ओरेंज वाले फंदों को ही बिन लेते हैं इस तरह से तो आप समझ रहेंगे कि मैं इसमें क्या की देखिए सिर्फ यहां पर एक फंदा बढ़ाएं और बाकी जो जैसा था वैसे उल्टा उल्टा ही बिनते गए हैं और इधर में यह दो फंदा छोड़ें तो देखिए अब यह देखिए इधर का जो फंदा है वह कुछ नहीं पहले फंदे से ही बिनते जाना है इस तरह से यहां चार फंदा है नचारों को भी बिनना है दो तीन चार फिर से रिपीट सेम करेंगे जैसे हम लोग पहला लाइन में किये इस वाले फंदे को दो बर बिनेंगे एक बर सामने की साइट से इस तरह से गिराएंगे ने इस फं कि इक बंढ़ वीचे की तरफ से ये बिन देंगे देखिए ये फंदा बढ़ गया फिर से धागा सामने ले आएंगे फिर से बाकियों को उल्टा-उल्टा बिनते जाएंगे और फिर से उस तरफ से दो फंदा बिना बुने छोड़ेंगे इन दोनों को तो यहां तक भी लेते हैं यह रेखें बिनते वे अंत में आगें फिर से यह दो फंदा और छोड़ दियें इस तरह से चार फंदा छोड़ गया धागा सीधी साइड बिनते वे फिर से इसके उपरे साइड में आ गए हैं यहां पर कलर चेंज हुआ है सेम करेंगे इस दागा पूल्टे साइड औरेंज वाले को अच्छे से खीच के सामने ले आना है और बाकी औरेंज वाले फंदों को बिन लेना है इस तरह से देखिए तो दो लाइन में दो फंदा बढ़ा लिये हैं इसी तरह से 11 फंदा बढ़ाना है जिस तरह ये 2 लाइन दीख रहा है वैसे ही और 11 लाइन बनाना है यहां पर हम लोग इसमें ब्लू कलर में 26 फंडा लिये थे और दो दो फंडा छोड़ रहे हैं तो तेरा लाइन यहां पर बनेगा तो 26 फंडा तक पहले हम लोग इस तरह से दो दो फंदा करके छोड़े लेते हैं और यहां पर 11 फंदा बढ़ा लेते हैं सेम प्रोसेस से इसे कर लेते हैं इधर ओरेंज वाला में कोई फंदा में बढ़ाना है जहां पर जो जैसे हैं सिर्फ बिंते ही जाना है तो इसे कर लेते हैं इसके आंगे बताते हैं तो देखेए इससे बनाते वे यहां पर यह 13 लाइन हम बना चुके हैं यहां पर 13 पंदा बढ़ा लिए हैं और इधर से दो दो फंदा छोड़ते वे 26 पंदा तक छोड़ दिया है यह इसका यहाफ बन गया है अब जैसा कि से देख रहे हैं यह इस तरह से यहां पर देखिए जो चार फंदा है औरेंज वाला उसे ब्लू वाले धागे से बिनना है सिर्फ चार फंदा दो तीन यह चार यह बीच का लाइन है इसमें सिर्फ हम लोग कलर ही चेंज करना है तो इधर में अब यह देखिए चार फंदा बिनने के बाद यह औरेंज वाला धागा से बाकियों को बिन देना है इस तरह से इसे यहां एंदम अंथ तक बिन लेते हैं यह देखिए विंट विंट में आ गया है यह अंध का भी फंदा बिन लेते हैं देखिए अब सीधे सेट से यह अंतो लफंदा उठा लेंगे खीच लेंगे अच्छे से और बाकियों को सीधी सेट में सब को बिनते वे जहां पर जो जैसा कलर है एक दम यहां तक इसे बिन लेना है अरेंज वाले फंदे बिन लिये हैं यह देखिए यहां ब्लू वाला है फिर से धागा उल्टे साइट कर देंगे और उल्टे साइट से इस धागे को सामने ला करके उन्हें बिनेंगे इस तरह से यह बीच का लाइन बन गया अब देखिए इधर में जैसे ही तीरा लाइन बना है इसके सड में में तीरा लाइन बनेगा देखिए यहाँ पर यह जो चार फंदे ब्लू का है उसको जैसे कर तैसे ही रहने देंगे कुछ नहीं करना है इसे बिंगते जाना इस तरह से इस तरह से यह देखिए अब यह जो ओरेंज वाला है इसमें हम लोग 13 फंदा गिनेंगे क्योंकि हम लोग 13 फंदा बढ़ाये थे तो यहां से गिल लेते हैं कर दो चार दो छेट दो आठ दो दवाड़ यह 3 इज देखिए के त्येराफंन में मैं एक मारकर लगा देरी हूं पिन याद रहे बाद में मैं इसे खोल दोंगी ऐसे मुझे याद ही रहती है पर समझाने के लिए मैं जस्ट यहां पर पिन लगा दे रही हूं कि तेरहां फंदा मारा यह वला है अब यहां पर देखिए इस तेरहां फंदा के बाद इधर में 26 फंदा रह गया है यह भी दिगिन के बता देरें है अब यहां पर घटाना है तो यहां से दो फंदा को इस तरह से ओरेंज वाले फंदों को साथ में ले करकर बिन देंगे जिससे यहां पर एक फंदा यह घट गया बाकी जो बचें हैं बारा फंदा गिनते वें देखिए दो दो तेन चार्ण पांच छे साथ आठ आठ 21 साथ में लेकर के इस तरह से में देखिए यहां पर भीन दीर है यही रगा को पलट देंगे पहले इस साइट से यहां पे 2-2 पंदा चोड़ रहे थे अब हम्रों यहां पे घटा दे रहेए एक फंदा जो बढ़ाया थे पहले उसे घटा दे रहे हैं और इधर से जो 26 पंदा है उसमें से 2-2 पंदा साथ में लेकर के बिंते जा रहे हैं यहीं से धागा को पलड दिये हैं आप सीधी साइड से बिनते जाना है जहां पर जो जैसा कलर है यह देखिए इस तरह से आगए उपरी साइड में फिर से सेम करेंगे यह देखिए फिर से इन चारों फंदों को पहले बिन लेते हैं कोई फंदा सामने का उठाएएगा ने तो सिकूर ने लगेगा सब कोई बिनना है इस तरह से चार फंदा बिन लिए फिर से यहां पर दो फंदा का एक करना है हलका सा खेचना उचना कुछ भी नहीं है धागे को यहां पर फिर से यह ज्यारा फंदा बिनेंगे हम लोग देखे चार हुए हैं पांच शेए शाट आट नूँँ दस देखे ग्याराँ यह सो बढ़े हुए फंदा इस तरह से इसके अब्जुरत में इसे खूल देते हैं यह से दावा पलड़ देंगे फिर यहां पर एक फंदा घटाएंगे और इधर से दो फंदा आगे बढ़ते जाना है और हर एक एक फंदा यहां पर घटाते जाना है तो एसे ही कर लेते हैं जैसे यहां पर इम्लोग तेरा लाइन बना है वैसे इधर में भी तेरा लाइन बनेगी इसमें एक लाइन यह एक्स्ट्रा बना है यह सीधी साइड से देखिएगा तो यहां पर यह ओरेंज वाला लाइन एक एक्स्ट्रा दिखेगा जिसमें हम लो कलर्स चेंज किये थे बस वही बाकि इधर भी यह तेरा लाइन ओरेंज कलर से बना हुआ दिखेगा तो इसे कर लेते हैं सेम प्रोसे से इसे कर लेते हैं लास्ट अला लाइन दिखाते हैं फिर कि कलर इसमे कैसे चेंज करेंगे यह देखिए फ्रेंस घटाते हुए यहां पर बारा फंदा घटा लिए हैं अभी एक फंदा और घटाएंगे तो यह लाइन कंप्लीट हो जाएगा इधर में देखिए दो फंदा रह गया है तो इसे हम कर लेते हैं इसकले का लाश्ट लाइन है यह इस तरह से यहां पर यह सारे फंदे जो बढ़े वे थे घट गए अब यहां से फिर यह 26 फंदा हो गया होगा इसे बिंगते बेगदे मांथ तक कर लेते हैं यह देखिए आग अंत में यहां पर जो दो फंदा रह जा है उसे भी बिल लेंगे सीधी साइट से जहां पर जो जैसा कलर है वैसे ही बिनेंगे इस वाले फंदे को उठा लिया करेंगे जागा सामने ले आएंगे चले जाते हैं उपरे साइड में यह देखिए इस दोटे साइड में कर देता है इस तरह से इसकी एक कली कंप्लीट हो गई अब इसकी दूसरी कली स्टार्ट करनी है तो जैसे हम लग पहले लाइन में कलर लिये थे वैसे इसको करना है तो फिर सिये औरेंज वाला उपर चला जाएगा इस वाले लाइन में चार फंदा और इस कलर से इस सारे फंदे ब्लू कलर से बिन करके एक बर बापिस इस साइड बोडर साइड में आ जाएंगे कि अगर इस सीद्य साइड से भी बिनते वे उपरी साइड में चले जाएंगे हैं हमेशा ही लाइस्ट फंदा उठाना है बार बार बोल रहे हैं ने तो बीच में जो सरकल बन जाएगा बहुत बड़ा सा तो फिर कमेंट करके बूलिएगा कि बहुत बड़ा सा सरकल आग रह किया है कि यह देखिए बिंटे वेश और से अपरे साइड में अगया है अब फिर से यहां पर इसके दूसरी कले टा होने वाली है सेसी तरह से अलटनेट कलर इसमें बडलते जाना है और फिर facing यहना पर मतę yüzden आधना और फिर inspirator 13 अधरा बड़ाना हैं और इह से दोठी फंद तो यहां पे ही घटाना है जहां पे बढ़ार इधर में तो यहीं पे घटाना है और इधर से दो दो फंदा साथ में लेकर बिंते जाना है इसी तरह से इसकी सारी कली को कंप्लीट कर लेना है देखिए जब इस तरह से यह कंप्लीट हो जाए तो अंत में सारे फंदे बंद कर लेंगे देखिए यहां पे इस तरह से दो फंदे को साथ में लेकर की बंद कर देंगे अब यह बाकी ओरेंज है तो यहां से ओरेंज वाले धागी से ही बंद कर लेंगे यहां कट कर लेंगे यहां फिर कट में करेंगे इधर में थोड़ा से धागा रखते वे यह उल्टे सैट से इसके यहां पे इस तरह से सिलाई कर देना है सुवी धागे से सिलाई कर लेना है तो यह से कर लेते हैं कर लेते हैं कर दो